Hey everyone, welcome back to Algorithm Education and my name is UPENDRA Yadav. तो हम लोगों ने sequences of real numbers की लेक्चर सीरीज़ को स्टार्ट किया था, जिसमें आज ये हमारा नेक्स्ट लेक्चर है। एंड इससे पहले के कुछ लेक्चर्स में हम लोग cauchy sequence के बारे में डिस्कशन कर रहे थे। तो cauchy sequence की डेफिनेशन, उससे रिलेटेड कुछ प्रॉपर्टीज़ थी, रिजल्ट्स थे एंड थ्योरम्स के स्टेटमेंट थे। तो आपको ये सभी थ्योरम के स्टेटमेंट, रिजल्ट्स एंड प्रॉपर्टीज़ आप लोगों को अच्छे से समझ आई होंगी। और अभी तक हम लोग इस पूरी लेक्चर सीरीज़ में बहुत सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को ऑलरेडी डिस्कशन कर चुके हैं। तो अगर आप उन सभी टॉपिक्स को विद एग्जाम्पल के साथ बहुत ही अच्छे से पढ़ना चाहते हैं तो इसके लिए आप मेरी प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर आप लोगों को sequence की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ से आप मेरे सारे लेक्चर्स को देख सकते हैं, आपको सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे से समझ आएंगी। Then इसके बाद आज के लेक्चर में हम लोग Cauchy's first theorem on limit के बारे में डिस्कशन करेंगे कि इसका स्टेटमेंट क्या होता है। Then इसके बाद कुछ एग्जाम्पल्स भी हैं, तो हम लोग उन एग्जाम्पल्स को भी डिस्कशन करेंगे कि ये जो थ्योरम का स्टेटमेंट है इसको कैसे अप्लाई किया जाता है किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। ठीक है, तो हम लोग एग्जाम्पल्स को भी डिस्कशन करेंगे। तो चलिए अब हम लोग बिना टाइम वेस्ट किए आज के लेक्चर को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि Cauchy's first theorem on limit क्या होती है। और ये जो Cauchy's first theorem on limit है, इसका स्टेटमेंट आप लोगों को बिल्कुल याद रखना है क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट थ्योरम है। इसी तरीके से एक थ्योरम और है Cauchy's second theorem on limit. तो ये जो दोनों थ्योरम है ना, Cauchy's first theorem on limit और Cauchy's second theorem on limit, तो इन दोनों थ्योरम्स के जो भी स्टेटमेंट है उन स्टेटमेंट को आप लोग याद रखना, क्योंकि एग्जाम में आप लोग को इन दोनों थ्योरम्स में से किसी एक थ्योरम के ऊपर आप लोग को क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। तो हो सकता है कि वो Cauchy first theorem on limit के ऊपर हो, या फिर वो हो सकता है कि वो Cauchy second theorem on limit के ऊपर हो, लेकिन एक न एक क्वेश्चन तो आप लोग को पक्का जरूर मिलेगा, चाहे वो jam का एग्जाम हो, NBHM का हो, TIFR का हो, या फिर किसी अदर यूनिवर्सिटी एंट्रेंस एग्जाम हो, तो आप लोगों को इन दोनों थ्योरम से रिलेटेड क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। तो इस वजह से इन दोनों थ्योरम्स के स्टेटमेंट को याद रखना। तो इस लेक्चर में तो हम लोग केवल Cauchy's first theorem on limit को ही डिस्कशन करेंगे। Then इसके बाद जो आगे का नेक्स्ट लेक्चर होगा ना, उसमें हम लोग Cauchy's second theorem on limit को डिस्कशन करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग Cauchy's first theorem on limit के स्टेटमेंट को देख लेते हैं। तो इसका स्टेटमेंट ये है, if a n is a sequence of real numbers such that limit of a n is equal to L, then limit of a1 plus a2 plus a3 and so on up to a n divided by n is equal to L. इसका मतलब क्या हुआ कि अगर हमारे पास कोई एक sequence ए एन है और ये जो sequence है ये रियल नंबर्स की sequence है, और अगर इस sequence ए एन की limit एल है, तो इस ए एन sequence की हेल्प से ये जो दूसरी sequence बनाएंगे ना, a one plus a two plus a three and so on plus a n divided by n, तो जो limit ए एन की होगी वही सेम limit इस sequence की भी होगी।
अब अगर मान लीजिए आपको इस टाइप की कोई एक sequence दे दी जाए और आपसे ये पूछा जाए कि इस sequence की limit बताइए क्या होगी, तो बस आप लोगों को इतना चेक करना है कि इस sequence, ये जो sequence ए एन है, इस sequence की limit क्या होगी। तो जो limit ए एन की होगी ना, वही उस पूरे sequence की limit हो जाएगी। तो बस इतना ही काम करना है, इसके अलावा आप लोगों को कुछ भी चेक करने की ज़रूरत नहीं है। तो इस स्टेटमेंट को आप लोग याद रखना और आगे अभी हम लोग एग्जाम्पल्स को भी डिस्कशन करेंगे ना, तो इस स्टेटमेंट का कंसेप्ट आप लोग को और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अच्छा, अब ये देखते हैं कि ये जो थ्योरम दी गई है इसका converse part in general true होता है या फिर नहीं होता है। तो इस थ्योरम का in general conversely part true नहीं होता है। मतलब अगर हमारे पास कोई एक sequence इस टाइप की हो a one plus a two plus a three and so on plus a n divided by n, जिसकी limit अगर एल आ रही हो, तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि sequence ए एन की limit भी एल आ रही हो। इसका मतलब the converse of the Cauchy's first theorem on limit is not true. अच्छा, कन्वर्सली पार्ट का एक एग्जांपल देख लेते हैं, क्या पता आप लोगों को मेरी बात पे भरोसा ही ना हो रहा हो, तो मैं आप लोगों को कन्वर्सली पार्ट का एक एग्जाम्पल बता देता हूँ। तो देखो एग्जाम्पल ये है, हमारे पास एक sequence है a n is equal to minus one की पावर एन माइनस वन। तो इस ए एन sequence की हेल्प से सबसे पहले हम लोग इस sequence को चेक करते हैं कि इस sequence की limit क्या आएगी। तो a one plus a two plus a three and so on plus a n divided by n, जब आप इसको कैलकुलेट करोगे इस ए एन के लिए, तो जब एन की वैल्यू इवन लोगे तब इसकी वैल्यू आएगी ज़ीरो, और जब आप एन की वैल्यू ऑड लोगे तब इसकी वैल्यू आएगी वन बाई एन। और हम लोग को इसकी क्या निकालनी है, limit निकालनी है ना, तो जब हम limit अप्लाई कर देंगे तो limit ऑफ ज़ीरो ये तो ज़ीरो ही रहेगा ना, और limit of one by n तो वन बाई एन sequence की limit क्या होती है, ज़ीरो होती है ना। मतलब दोनों केसेस में चाहे आप एन की वैल्यू इवन ले लो चाहे आप एन की वैल्यू ऑड ले लो, इस sequence की जो limit आएगी वो दोनों केस में ज़ीरो आएगी। That is limit of a one plus a two plus a three and so on plus a n divided by n is equal to zero. तो अभी थोड़ी देर पहले हम लोगों ने Cauchy's first theorem on limit के कन्वर्स पार्ट को देखा था ना। कन्वर्स पार्ट में क्या था कि अगर किसी sequence a one plus a two plus a three and so on plus a n divided by n, अगर इस sequence की limit ज़ीरो आ रही है, मतलब इन जनरल तो एल था ना, लेकिन यहाँ पर हम लोग को एल की वैल्यू क्या मिल रही है, ज़ीरो मिल रही है ना। तो अगर इस sequence की limit ज़ीरो आ रही है तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि sequence ए एन की limit भी ज़ीरो आ जाए। और यहाँ पर आप देख भी सकते हो कि ये जो ए एन sequence है, अगर आप इसकी limit निकालोगे तो ये तो कन्वर्जेंट ही नहीं है ना। जब ये कन्वर्जेंट ही नहीं है तो फिर आप लोग limit कैसे निकालोगे, ये तो एक ऑसिलेटरी sequence है। तो जब ये कन्वर्जेंट ही नहीं है तो फिर हम लोग limit ही नहीं निकाल सकते, तो कैसे कह पाएंगे कि इस sequence की limit ज़ीरो आ रही है। इसका मतलब limit of a n is not equal to zero. तो अब तो बिलीव हो गया ना कि Cauchy's first theorem on limit का जो कन्वर्स पार्ट होता है वो इन जनरल ट्रू नहीं होता है। अब हम लोग Cauchy's first theorem on limit के ऊपर कुछ एग्जाम्पल्स हैं, तो हम लोग उन एग्जाम्पल्स को देख लेते हैं कि इस थ्योरम को किसी भी क्वेश्चन की limit निकालने के लिए कैसे यूज़ किया जाता है। तो सेकंड एग्जाम्पल है इस लेक्चर का, So that limit of one by n, one plus two की power one by two plus three की power one by three plus and so on plus n की power one by n is equal to one. तो यहाँ पर हम लोग को एक sequence दी गई है और इस sequence की limit बतानी है कि इस sequence की जो limit आएगी वो आएगी वन। अब आप यहाँ पर कहीं ऐसा तो नहीं सोच रहे हो कि इस एग्जाम्पल को तो हम लोग एप्सिलॉन डेल्टा डेफिनेशन की हेल्प से सॉल्व करेंगे, तो मत करो, फालतू में आप अपना टाइम वेस्ट करोगे। इस टाइप के एग्जाम्पल्स को हम लोग एप्सिलॉन डेल्टा डेफिनेशन की हेल्प से सॉल्व नहीं कर सकते और ना ही आप लोग को किसी एग्जाम में पूछा जाएगा। मतलब एग्जाम में तो नहीं पूछा जाएगा कि इसे एप्सिलॉन डेल्टा डेफिनेशन की हेल्प से सॉल्व करके दिखाओ, लेकिन अगर चाहे आपका यूनिवर्सिटी एग्जाम भी हो तो उसमें भी कभी भी आपको इस टाइप की sequence जो होती हैं उनमें कभी नहीं बोला जाएगा कि एप्सिलॉन डेल्टा डेफिनेशन की हेल्प से शो करके दिखाओ कि इस sequence की limit वन आएगी। तो इस टाइप के एग्जांपल्स आप लोगों को एप्सिलॉन डेल्टा डेफिनेशन की हेल्प से शो नहीं करने हैं। या तो आप कॉसीज फर्स्ट थ्योरम का यूज़ कीजिए या फिर आप कॉसी सेकंड थ्योरम का यूज़ कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग कॉसीज फर्स्ट थ्योरम को पढ़ रहे हैं ना, तो हम लोग Cauchy's first theorem on limit को ही यूज़ करेंगे। और हाँ, एक बात और, अगर आपको कोई sequence ऐसी दे दी जाए कि वन बाई एन इंटू में समथिंग कुछ और दिया गया हो और आपसे ये पूछा जाए कि इस sequence की limit बताइए कि limit क्या होगी, तो आप वहां पर बिना सोचे समझे जल्दी से Cauchy's first theorem on limit को अप्लाई कर दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा दस सेकंड में आप लोगों का आंसर निकल आएगा, ठीक है। तो अगर वन बाई एन इंटू में समथिंग कुछ दिया गया हो ना, तो Cauchy's first theorem on limit का यूज़ करना है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर भी यूज़ करते हैं। तो देखो, अगर मान लो हमारे पास एक sequence ए एन है, a n is equal to n की पावर वन बाई एन। अब ये आइडिया मैंने कहाँ से लिया कि sequence हम लोग यही लेके चलें, देखो मैंने यहाँ से लिया क्योंकि एक तो यहाँ पर वन बाई एन दिया गया है और यहाँ पर ये लास्ट में क्या दिया गया है, एन की पावर वन बाई एन दिया गया ना, तो यहीं से मैंने ये आइडिया लिया था कि अगर हम ए एन की वैल्यू एन की पावर वन बाई एन लेके चलें तो अगर हम Cauchy's first theorem on limit का यूज़ करेंगे ना तो हम लोग को यही sequence मिल जाएगी। तो अगर a n is equal to n की पावर वन बाई एन, तो पहले हम लोग इसकी limit निकाल लेते हैं। तो एन की पावर वन बाई एन की limit क्या होती है, वन होती है। आप लोगों को पता होना चाहिए कि एन की पावर वन बाई एन की limit वन होती है। अच्छा, नहीं पता थी आप लोगों को कि एन की पावर वन बाई एन की limit वन होती है। चलिए कोई नहीं, अगर नहीं भी पता है तो नेक्स्ट लेक्चर में मैं इस एग्जांपल को भी करा दूंगा कि एन की पावर वन बाई एन की जो limit होती है वो वन होती है। तो कैसे होती है उसको देखने के लिए आपको नेक्स्ट लेक्चर फॉलो करना होगा। तो अभी आप लोग मेरी बात मान लो कि एन की पावर वन बाई एन की limit वन होती है। अब हम लोग यहाँ पर Cauchy's first theorem on limit का यूज़ करते हैं। तो limit of a one plus a two plus a three and so on plus a n divided by n. तो ए एन तो हमारे पास है ना, तो यहाँ से अगर हम ए वन निकालना चाहें, ए टू निकालना चाहें, ए थ्री निकालना चाहें, चाहे हम कोई सा भी टर्म निकालना चाहें, इजीली निकाल सकते हैं ना, एन की जगह वन रख दीजिए तो ए वन आ जाएगा, एन की जगह टू रख दीजिए तो ए टू मिल जाएगा। तो ए वन की जगह वन, ए टू की जगह टू की power one by two, A three की जगह थ्री की power one by three and so on. और ए एन क्या है, एन की पावर वन बाई एन, और यहाँ पर डिनोमिनेटर में एन है तो इसको तो हम लोग वन बाई एन लिख दे रहे हैं। तो ये हो गया limit of one by n, one plus two की power one by two plus three की power one by three plus and so on, n की पावर वन बाई एन। और इसकी लिमिट किसके बराबर आ गई, वन के बराबर, क्योंकि ए एन की लिमिट क्या है, वन है ना, तो इस sequence की लिमिट हम लोग को वन मिल गई। तो ये एग्जाम्पल समझ आया आप लोग को। चलिए अब नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। तो नेक्स्ट एग्जाम्पल ये है, limit n tends to infinity one by n one plus one by two plus one by three and so on plus one by n is equal to zero. यहाँ पर भी हम लोग को एक sequence दी गई है और ये बताना है कि इस sequence की जो लिमिट आएगी वो आएगी ज़ीरो। तो यहाँ पर भी हम लोग Cauchy's first theorem on limit का यूज़ करेंगे। तो मैंने लास्ट वाले टर्म से फिर से आइडिया लिया कि अगर हम ए एन को वन बाई एन मान लें तो कॉसी फर्स्ट थ्योरम जैसे ही हम लोग अप्लाई करेंगे तो sequence हम लोग को ये मिल जाएगी, ठीक है। तो a n is equal to one by n. तो सबसे पहले ए एन की लिमिट निकाल लेते हैं। तो वन बाई एन sequence की लिमिट क्या होती है, जीरो होती है ना, that is limit n tends to infinity a n is equal to zero. Now by Cauchy's first theorem on limit, limit n tends to infinity 1 by n, a1 plus a2 plus a3 and so on plus a n is equal to limit of a n. तो limit of a n क्या है, जीरो है ना, तो इसकी जगह हम लोगों ने जीरो लिख दिया। तो अब ए एन हमारे पास ये है ही है, तो ए वन वन हो जाएगा, a two one by two, a three one by three and so on, a n क्या है वन बाई एन। तो ये क्या हो गया, limit n tends to infinity one by n one plus one by two plus one by three and so on plus one by n. और इसी की तो लिमिट हम लोग को पूछी गई थी, तो इसकी लिमिट क्या आ गई, ज़ीरो आ गई। तो ये एग्जाम्पल भी हो गया। अब देखो समझाने में जब मुझे इतना कम टाइम लग रहा है, अगर आप दो तीन क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लोगे, मतलब Cauchy's first theorem on limit के ऊपर, तो पाँच या दस सेकंड ही लगेंगे। अगर उस क्वेश्चन में Cauchy's first theorem on limit का यूज़ हो रहा होगा तो पाँच दस सेकंड में आप लोग लिमिट निकाल सकते हो। नेक्स्ट अब हम लोग एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं। तो वो जो नेक्स्ट एग्जाम्पल है ना, वो बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। तो नेक्स्ट एग्जाम्पल है so that limit n tends to infinity 1 divided by under root n square plus 1 plus 1 divided by under root n square plus 2 and so on plus 1 divided by under root n square plus n is equal to 1। तो यहाँ पर भी हम लोग को एक sequence दी गई है और ये बताना है कि इस sequence की जो लिमिट आएगी वो आएगी 1। तो देखो अभी तक जो मैंने आप लोग को दो एग्जाम्पल्स कराए ना, उन एग्जाम्पल्स में जो sequence दी गई थी, मतलब जिस sequence की हम लोग को लिमिट फाइंड आउट करनी थी, तो वो जो sequence दी गई थी ना उसमें वन बाई एन इंटू में समथिंग कुछ दिया गया था ना, तो जो शुरू में वन बाई एन दिया गया था उसको देखकर आप लोग आइडिया लगा लेते थे हाँ इस sequence की लिमिट निकालने के लिए हम लोगों को Cauchy's first theorem on limit का यूज करना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर ये जो sequence दी गई है ना, इसमें तो वन बाई एन हम लोग को कहीं दिख ही नहीं रहा है। तो इसका मतलब इस sequence की limit निकालने के लिए क्या हम Cauchy's first theorem on limit का यूज़ नहीं कर सकते हैं? आप बिल्कुल कर सकते हो। मैं इस एग्जांपल को Cauchy's first theorem on limit की हेल्प से ही सॉल्व कराऊंगा आप लोगों को। लेकिन अगर आप लोग को वन बाई एन देखना है कि इस sequence के पास वन बाई एन इंटू में समथिंग टाइप कुछ sequence है या फिर ये नहीं है, तो आप लोग को थोड़ा दिव्य दृष्टि का यूज़ करना पड़ेगा। मतलब मैं आपको शक्ति दे रहा हूँ ना देखने के लिए कि देखो वन बाई एन दिख रहा है, तो मैं फोर्सफुली दिखा रहा हूँ ना, देखो कैसे दिखेगा। अगर मैं क्या करूँ कि इस sequence में n से डिवाइड कर दूँ और n से ही मल्टीप्लाई कर दूँ, तो अगर मैं n से डिवाइड करूँगा तो वन बाई एन इंटू में समथिंग टाइप कुछ sequence आ जाएगी ना, और वही तो हम लोग को चाहिए। तो अगर वन बाई एन इंटू में समथिंग टाइप कुछ sequence होगी फिर तो हम लोग Cauchy's first theorem on limit का यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने क्या किया कि n से डिवाइड कर दिया और n से ही मल्टीप्लाई कर दिया। ये हो जाएगा limit n tends to infinity one by n, n divided by under root n square plus one plus n divided by under root n square plus two plus and so on plus n divided by under root n square plus n. तो ये sequence आ गई अब हमारे पास। तो यहाँ पर तो आप देखो वन बाई एन दिख रहा है ना, तो लास्ट वाला टर्म क्या है, n divided by under root n square plus n. तो इसी को हम लोग ए एन मान लेते हैं। तो a n is equal to n divided by under root n square plus one. अब हम इसकी limit निकाल लेते हैं ए एन की, क्योंकि जो limit ए एन की आएगी वही limit a one plus a two plus a three and so on plus a n divided by a n की होगी। तो इसकी limit निकालने के लिए हम लोग को ए एन की limit की भी तो ज़रूरत पड़ेगी ना, तो ए एन की limit निकाल लेते हैं। तो इस ए एन की limit कैसे निकालेंगे, देखो ये जो अंडर रूट के अंदर दिया गया है ना, इसमें से एन स्क्वायर कॉमन ले लो, तो अंडर रूट के बाहर आएगा तो केवल एन आएगा ना, तो ऊपर वाले एन से नीचे वाला एन कैंसिल हो जाएगा। तो हमारे पास आ जाएगा a n is equal to one divided by under root one plus one by n. अब यहाँ पर limit अप्लाई कर देते हैं, तो वन बाई एन की limit ज़ीरो और वन तो सेम वैसा का वैसा ही रहेगा। तो इस पूरे की limit क्या होगी, one divided by under root one मतलब वन। तो इस ए एन sequence की, ये जो हमारे पास ए एन sequence थी, इसकी limit आ गई one as n tends to infinity. अब हम लोग Cauchy's first theorem on limit को अप्लाई कर देते हैं। तो by Cauchy first theorem on limit, limit n tends to infinity a one plus a two plus a three and so on plus a n divided by n is equal to limit of a n. और limit of A N क्या है, वन। अब यहाँ पर ये जो हमारे पास ए एन है ना, इस ए एन की हेल्प से a one a two a three and so on plus a n, इन सब की वैल्यू यहाँ पर पुट कर दें तो हमारे पास आ जाएगा limit of one by n, n divided by under root n square plus one plus n divided by under root n square plus two plus and so on plus n divided by under root n square plus one is equal to one. अब क्या, अब तो क्वेश्चन हो गया। इन सभी में से ऊपर से n को कॉमन ले लीजिए, तो n common लेने के बाद ऊपर वाले n से नीचे वाला n cancel हो जाएगा, तो हमारे पास यही वाली sequence तो आ जाएगी, that is limit n tends to infinity one divided by under root n square plus one plus one divided by under root n square plus two plus and so on plus one divided by under root n square plus n is equal to one. तो ये वाला एग्जाम्पल भी हो गया। वैसे अगर आप लोगों को प्रैक्टिस हो क्वेश्चन को करने की, तो इस क्वेश्चन को करने में भी आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा बीस सेकंड का टाइम लगेगा, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो अब तो आप लोग समझ गए होंगे कि Cauchy's first theorem on limit का कैसे यूज़ करते हैं किसी भी sequence की limit निकालने के लिए। तो बस आप लोग इतना ध्यान रखना कि जिस sequence की भी हम लोग को limit पूछी गई ना, अगर उस sequence में one by n something type कुछ sequence दी गई है तो फिर उसमें Cauchy's first theorem on limit का ही यूज़ करेंगे। और हो सकता है कि आप लोगों को कुछ sequence ऐसी देखने को मिल जाए जिनमें इजीली आप लोग वन बाई एन को नहीं देख पाओगे। हो सकता है कि उसमें अंदर कहीं वन बाई एन छुपा हुआ हो, तो वो जो वन बाई एन छुपा हुआ है ना, उसको बाहर निकाल के लाओ, बाहर खींच के लाओ। अब चाहे आपको मल्टीप्लाई करना पड़े, डिवाइड करना पड़े, कुछ भी करना पड़े, लेकिन उसको बाहर निकाल के लाना है। उसके बाद ही हम लोग Cauchy's first theorem on limit को अप्लाई कर पाएंगे। आज के लेक्चर में मैंने आपको जितने भी एग्जाम्पल डिस्कशन करा है वो आपको सभी एग्जाम्पल अच्छे से समझ आए होंगे। अब दो तीन एग्जाम्पल मैंने आप लोग को करा दिए ना Cauchy's first theorem on limit के ऊपर। अब एक एग्जाम्पल मैं आप लोगों को करने के लिए देता हूँ, आप लोगों के लिए तो वो क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन ये है, limit n tends to infinity one divided by under root five n square plus one plus one divided by under root five n square plus two plus and so on plus one divided by under root five n square plus n is equal to one by under root five. मतलब यहाँ पर भी हम लोग को एक sequence दी गई है और इस sequence की limit बतानी है कि इस sequence की जो limit आएगी वो आएगी one by under root five. अब यहाँ पर मैंने एक गलती कर दी, आप लोगों को ये limit की वैल्यू नहीं बतानी चाहिए थी कि इसकी limit क्या आएगी। अब मैंने पहले से आप लोगों को बता दी तो अब क्या कर सकता हूँ, अब तो पहले ही आप लोगों को पता लग गया कि इस sequence की limit one by under root five आएगी। नहीं तो अगर मैं नहीं बताता ना, फिर मैं आपसे ये बोलता कि आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि इसका आंसर क्या आएगा। अब तो आंसर पहले ही आप लोगों को पता लग गया, लेकिन चलो कोई नहीं, अब अगर पता लग गया तो और अच्छी बात है। लेकिन इसको आप लोग अपनी नोटबुक पर करके देखना कि क्या तुम कर पा रहे हो या फिर नहीं कर पाओ। अगर नहीं कर पा रहे हो तो फिर मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि सर हमसे वो क्वेश्चन नहीं हुआ जो आपने करने के लिए दिया था, तो मैं आप लोगों की हेल्प करूंगा करने में। और अगर आप नहीं करते हो तो इसमें मेरा तो कोई लॉस है नहीं है, आप लोगों का ही लॉस है। तो अब आप सोच लो कि आप लोगों को अपना लॉस कराना है या फिर नहीं कराना है। अगर नहीं कराना है तो कर लो फिर ये एग्जाम्पल। आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह या बीस सेकंड का टाइम लगेगा इस क्वेश्चन को करने में, ठीक है। तो अगर आप कर लेते हो तब भी मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना, और अगर आप नहीं कर पाते हो तब भी आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। तो आज का लेक्चर अब हम लोग यहीं पर फिनिश करते हैं। Then इसके बाद अब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में Cauchy second theorem on limit के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो जिस तरीके से हम लोगों ने इस लेक्चर को डिस्कशन किया था ना कि सबसे पहले थ्योरम्स के स्टेटमेंट, then उसके बाद एग्जाम्पल्स, तो उसी तरीके से हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में भी डिस्कशन करेंगे। और अगर आप लोग को आज का लेक्चर पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक कीजिए और साथ में अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए, जिससे आपके साथ साथ आपके दोस्तों का भी बेनिफिट हो जाएगा। लेकिन आप लोग लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि आपके एक लाइक करने से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है कि मैं आपके लिए और ज़्यादा से ज़्यादा कोर्सेज लेके आऊँ और जल्दी जल्दी से लेके आऊँ। तो प्लीज़ आप जो भी लेक्चर्स देख रहे हैं या जिनको भी देख चुके हैं, आप लोग उन्हें लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। एंड अगर आपकी कोई क्वेरी हो, कोई सजेशन हो तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। एंड अगर आप चाहते हैं कि इसी तरीके के कोर्सेज मैं आपके लिए जल्दी जल्दी से लेके आऊँ तो आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करें, जिससे मेरी आगे आने वाली वीडियोज़ की लेटेस्ट नोटिफिकेशन भी आप लोग को मिल जाएगी, तो उनको भी आप लोग जल्दी से जल्दी देख सकते हैं। तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करें। तो मिलते हैं अब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में। Take care, bye bye.